नमस्कार साथियों, Vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, UP aided junior शिक्षक भर्ती का जो रिजल्ट है वो जारी हो चुका है। आप देखिए, अभ्यर्थियों के मन में कई सवाल हैं कि आगे की प्रक्रिया कब तक होगी, नियुक्ति पत्र कब तक मिल सकता है, और इससे भी अलग जो सबसे बड़ा एक सवाल है वो है इनवैलिड वाले अभ्यर्थी क्या करें। बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका पिछली बार रिजल्ट आ गया था और काफ़ी अच्छे नंबर आ रहे थे। एक सौ मेरे मेरे चैनल पे कमेंट ऐसे भी आए जिनके 117 17 नंबर बन रहे थे, 110 बन रहे थे, 105 बन रहे थे, और इस बार उनका इनवैलिड और जीरो नंबर दिखा रहा है। ठीक है, तो इसी के ऊपर हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि आगे की प्रक्रिया कब तक होगी। तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि कुछ अभ्यर्थी कल पीएनपी सचिव से मिले थे, तो सचिव सर से ये बात पूछी कि सर जो आगे की प्रक्रिया है वो कब तक स्टार्ट होगी, तो उनके द्वारा यही जानकारी दी गई है कि जो जियो है आपका गवर्नमेंट ऑर्डर जो है वो आपका 15 से 20 दिन में जारी हो सकता है। ठीक है, 15 से 20 दिन, 15 से 20 दिन, दिन का मतलब है सितंबर का लास्ट सप्ताह, इस महीने का लास्ट सप्ताह जो है उसमें आपका जियो जारी हो सकता है। ठीक है, जियो जारी हो जाएगा। और जब उनसे पूछा गया पीएनपी सचिव सर से कि सर जो नियुक्त है वो कब तक मिलने की उम्मीद है, तो उन्होंने कहा ये मान के चलिए लगभग दो महीने का समय तो लग जाएगा। ठीक, दो महीने का समय का मतलब है सितंबर चल रहा है तो नवंबर के लास्ट तक आपका जो नियुक्ति पत्र है वो वितरित मतलब मिल सकते हैं। ठीक है, हालांकि जिस तरीके से कार्य करने की तरीका है पीएनपी का, या जैसा हम लोग अभी पिछले दो ढाई साल से देखते चले आ रहे हैं, तो ये मान के चलिए कि नवंबर के लास्ट या दिसंबर तक नियुक्ति मिलने की संभावना अधिक है। ठीक, तो ये दो क्वेश्चन आपकी उम्मीद है कि इसमें आपके कोई सवाल नहीं रह गया होगा। ठीक, अब सबसे बड़ा जो सवाल है वो है इनवैलिड वाले अभ्यर्थी क्या करें। ठीक है, इनके बारे में मैंने एक वीडियो में भी पहले भी बताया था कि ये लोग पीएनपी मतलब प्रयागराज पहुंचे और वहां अपनी बात रखें। ठीक है, तो जब मैंने ये बात कही तो कुछ लोग ये कह रहे थे कि सर आप ऐसी बातें मत करिए, ऐसे भर्ती फंस सकती है। फंसने की बात नहीं है, मैं ये मैं पीएनपी को गलत नहीं कह रहा हूँ, ठीक है, पीएनपी को गलत नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ये है कि सीधी सी बात है कि जिन लोगों के 113-14 नंबर बन रहे थे, ठीक, और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि सर मैंने ना तो वाइटनर लगाया था, ना दो गोले भरे, ना कोई कटिंग की, ठीक है, फिर भी मेरा इनवैलिड दिखा रहा। तो आप अपने का नहीं, मतलब उस इंसान की जगह पे अपने आप को रख के देखिए, ठीक है, कि घर में बताया कि मेरे 117 बन रहे हैं, गुणांक मेरा चौहत्तर पचहत्तर बन रहा है, ठीक है, तो घर में सब पहले से ही बहुत खुश होंगे कि हमारे लड़के का नौकरी लग जाएगी या लड़की की, मतलब सब परेशान है, ऐसा नहीं है, ठीक है, तो उन पे क्या बीत रही होगी कि उनके जीरो नंबर अब दिखा रहा है। तो ऐसे जितने भी अभ्यर्थी हों जिनके भी इनवैलिड दिखा रहा है, उनको कम से कम एक बार प्रयास करना चाहिए और पीएनपी सचिव सर से बात करनी चाहिए कि सर मेरा पिछली बार रिजल्ट आया था, ठीक है, अगर इनवैलिड ही था तो पिछली बार क्यों दिया गया था, ठीक है, इस तरीके से अपनी बात को रखिए, हो सकता है कुछ सकारात्मक कुछ निकल के सामने आए, ठीक है। तो यही यही एक मात्र आपके पास उपाय है।
अगर पीएनपी सचिव सर से आप बात करेंगे, हो सकता है कुछ इसमें निकल सके, ठीक है, अदरवाइज इसमें कुछ भी नहीं हो सकता, बस वहीं से आपको इसके बारे में कुछ सही जानकारी मिल सकती है, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो के लास्ट में अगर आपके मन में कोई सवाल रह जाता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।